Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने आज हम डिस्कस करेंगे एक ईयर से related problem, what is glue ear, क्या है Glue Ear और uh, कान के पर्दे के पीछे Fluid का इकट्ठा होना और जिसको सीरस ओटाइटिस मीडिया के नाम से भी जाना जाता है। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो की चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले उपयोगी जानकारी के वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, क्या है Glue Ear, सबसे पहले जानेंगे क्या लक्षण है, कैसे पता लगे Glue Ear. सो दोस्तों, जो Glue Ear के जो लक्षण हैं उसमें आपको पेशेंट को sudden he feel fullness in the ear, कान के अंदर आपको फुलनेस फील होगी, डिक्रीज हियरिंग होगी, सडन आपको सुनाई का कम देना होगा, कान के अंदर जो है ईयर का सूनापन का फील होगा। और बच्चे को अगर ये Glue Ear की प्रॉब्लम है तो वो बार-बार ईयर को पुल करेगा and he change the behaviour, उसका बिहेवियर चेंज हो जाएगा, वो खाना जो है वो रोक देगा, क्राइंग करेगा। ये कॉमन लक्षण है Glue Ear और कान के पर्दे के पीछे Fluid इकट्ठा होना। Now second जो important, what is causes of glue ear, क्या है Glue Ear के रीजन। सो दोस्तों, Glue Ear के रीजन जानने से पहले अपने को जो है एक नॉर्मल बेसिकली जो इसका इंपॉर्टेंट रीजन है वो है यूस्टेकियन ट्यूब डिसफंक्शन। सो क्या है यूस्टेकियन ट्यूब? एक यूस्टेकियन ट्यूब एक ट्यूब है जो अपना जो ईयर है, जो अपना ईयर जो मिडल ईयर है उसको जो है थ्रोट से जोड़ती है और ईयर का एक वेंटिलेशन होता है जिसके द्वारा। सो, इसमें क्या होता है कि जो बच्चों में ये common problem Eustachian tube dysfunction के कारण यूजुअली कान के पर्दे के पीछे Fluid इकट्ठा होता है, क्योंकि बच्चों में जो यूस्टेकियन ट्यूब है वो थोड़ी शॉर्ट और जो है वो एक लेवल पे होती है, जिसके कारण जो गले का इन्फेक्शन है वो ईयर में आ जाता है, उसके कारण जो वो ट्यूब ब्लॉक हो जाती है। दूसरा, बहुत बार बच्चों में जो टॉन्सिल और एडिनोइड्स की जो समस्या होती है उसके कारण भी ये प्रॉब्लम होती है। एंड थर्ड, बच्चों में बहुत बार क्या है क्लेफ्ट पैलेट की जो प्रॉब्लम है, जन्मजात जो तालू की जो प्रॉब्लम नहीं बनना है, उसके कारण भी Glue Ear की प्रॉब्लम होती है। आ, तीन से आठ साल नौ साल के बीच में बच्चों में ये कॉमन समस्या पाई जाती है। बट दोस्तों, अडल्ट में ये प्रॉब्लम जो है पाई जाती है तो उसका जो रीजन है थोड़ा डिफरेंट होता है। यूस्टेकियन ट्यूब डिसफंक्शन के कारण अडल्ट में ये प्रॉब्लम कम होती है, क्योंकि अडल्ट में जो यूस्टेकियन ट्यूब है वो लॉन्गर होती है और एंगल्ड होती है, तो उससे ईयर का वेंटिलेशन होता रहता है। लेकिन अगर अडल्ट में ये प्रॉब्लम है तो उसमें मे बी उसको कोई नोज की पैथोलॉजी हो सकती है, उसको कोई नाक में मांस हो सकता है और नोज के पीछे जो अपना जो नेजोफेरिंग्स है वहाँ पे भी कोई मांस हो सकता है जो उस ट्यूब को ब्लॉक कर रखा है। सो ये these are the important reason of glue ear.
थर्ड इंपॉर्टेंट इसका ट्रीटमेंट, क्या ट्रीटमेंट है Glue Ear का। सो, दोस्तों सबसे पहले इसका डायग्नोस बनाया जाता है। डायग्नोसिस के लिए डॉक्टर इसके जो है दो टेस्ट हम लोग करते हैं। एक ऑटो एंडोस्कोपी है जिसमें टेलीस्कोप के माध्यम से ये देख लिया जाता है कि ईयर की क्या कंडीशन है, जो उसमें ईयर ड्रम जो है कान का पर्दा है वो बल्ज हो जाता है, स्वेलिंग हो जाता है, रेड हो जाता है। और आ, दूसरा टेस्ट है टिम्पेनोमेट्री और ऑडियोमेट्री, जिसमें प्रेशर के चेंज से जो है पर्दे का मूवमेंट देख के डायग्नोसिस किया जाता है कि पेशेंट्स को Glue Ear और कान के पर्दे के पीछे Fluid इकट्ठा हो रखा है। इसके बाद में जब इसका डायग्नोसिस बनता है तो इसका ट्रीटमेंट है वो दो तरीके से किया जाता है, कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट और सर्जिकल ट्रीटमेंट। कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट में इसमें पेशेंट्स को कुछ एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं, इन्फेक्शन को प्रिवेंशन, सेकेंडरी इन्फेक्शन को प्रिवेंशन करने के लिए कुछ डीकंजेस्टेंट मेडिकेशंस दी जाती हैं। और इसमें बेसिकली जो मकसद है वो ईयर के पर्दे के पीछे Fluid जो इकट्ठा हो गया उसको क्लियर करना है। तो उसमें क्या है, नोज में क्या है कि नेजल डीकंजेस्टेंट, जाइलोमेटाजोलिन ड्रॉप डाली जाती हैं और अमूमन ये क्या है कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट से क्या है 40-50% पेशेंट्स में ठीक हो जाता है। बहुत बार जो है पेशेंट्स के अंदर कोई फिजिकली रीजन है, लाइक जैसे एडिनोइड्स हाइपरट्रॉफी है, नोज के अंदर डीएनएस है या क्लेफ्ट पैलेट की प्रॉब्लम है, तो इन सब समस्याओं को सर्जिकली करेक्ट किया जाता है, जो उसका कारण है उसको ठीक किया जाता है। साथ में अगर Fluid जो है वो रिजॉल्व नहीं हो रहा, क्लियर नहीं हो रहा और बहुत बार पेशेंट्स को उसके कारण सीवियर पेन है, बहुत बार पेशेंट्स को उस Fluid के कारण एक तरफ के चेहरे में उसको पैरालिसिस भी आ जाता है, पैरालिसिस हो जाता है, वीकनेस हो जाता है। इस कंडीशन में उसके अंदर एक सर्जिकली एक ट्यूब जिसको हम जो है ग्रोमेट इंसर्शन बोलते हैं, वो एंडोस्कोपिक टेक्निक से उसमें बाहर से कुछ भी नहीं हो, अंदर के अंदर उस Fluid को निकाल दिया जाता है और जो है उसको पेशेंट्स को जो है वो राहत मिल जाती है। सो, दोस्तों ये था Glue Ear के बारे में, क्या है Glue Ear, कैसे इससे जो है ट्रीटमेंट किया जा सकता है। So friends I hope that ये इन्फॉर्मेशन जो है आपके लिए यूजफुल होगी। बट जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले जो वीडियोज हैं उसकी उपयोगी जानकारी का नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। Thank you.